चलो शुरू करें अब। पहला क्वेश्चन क्या था? पुनर्संयुक्त डीएनए यानी कि रिकॉम्बिनेंट डीएनए। हम्म, आप लोगों ने ये यूनिट अच्छे से पढ़ी कि नहीं पढ़ी है? थोड़ी ध्यान रखना, कठिन यूनिट है ये एक्चुअली बायोटेक्नोलॉजी वाली है ना। साइंस टेक में मतलब जो सबसे कठिन यूनिट मानते हैं ना वो बायोटेक को मानते हैं। यहाँ से ये डीएनए, वीएनए और ये ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट जितने भी अनसर्न क्वेश्चन है ना परेशान करने वाले यहीं से आते हैं। और जो नॉन साइंस वाले बच्चे होते हैं ना वो मतलब बहुत ज़्यादा इसमें परेशान होते हैं, सबसे ज़्यादा परेशान वही होते हैं। क्योंकि और आप देखो MPPSC ने देखो सबसे बड़ी दिक्कत कर क्या दी है, उन्होंने क्या किया है, इकोनॉमिक्स तो बहुत छोटा कर दिया लेकिन साइंस एक पूरा पूरा बना दिया। जबकि पहले क्या था, साइंस और इकोनॉमिक्स आधे आधे पोर्शन में हुआ करते थे, लेकिन उन्होंने साइंस अब पूरा का पूरा कर दिया है। तो वहाँ पर क्या फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, आपका साइंस टेक ये थोड़ा दिक्कत कर देता है।
और हर यूनिट कंपलसरी कर दी।
और हर यूनिट कंपलसरी है जिसमें कि बिल्कुल।
पहले कहीं से भी कुछ भी आ जाता था।
अब देखो अब तो मैथ्स भी करना पड़ेगा, पहले क्या मैथ्स अपन अथवा में छोड़ देते थे, अब मैथ्स भी करना पड़ेगा, तीस नंबर का ही है, है ना। चलो खैर मैंने <coughs> एक चीज़ सोची आप लोगों के लिए, इसके जो कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, थ्री मार्कर, फाइव मार्कर, है ना। इलेवन मार्कर तो क्लियर है कि जो आपका लिखा हुआ है ना उसी में से इलेवन मार्कर बनना सीधा सीधा। थ्री मार्कर और फाइव मार्कर में कुछ क्वेश्चंस आपको फ्रेम करके बना के दे दूंगा, आप उनको तैयार कर लेना, ठीक है। मुझे थोड़ा समय दे दीजिएगा उसके लिए, बायोटेक के लिए, क्योंकि मुझे पता है कि हाँ क्वेश्चन कौन कौन से आएंगे, तो मैं विद आंसर आपको बना के प्रोवाइड करवा दूंगा, ठीक है ना। जैसे आपने नोट्स जो मैंने डाले थे उस पर देखे थे पवन के नहीं देखे थे नोट्स, है ना, वो सिलेबस के अकॉर्डिंग बनाए गए हैं ना, ये चीज़ उनको थोड़ा आप रीड आउट करें तो आपको समझ में आ जाएगा कि हाँ सिलेबस के अकॉर्डिंग ये नोट्स बना हुआ है, तो हमको ऐसे यदि हम पढ़ लेंगे ना तो अपने दिमाग में क्या चीज़ फिट हो जाएगी बिल्कुल, और फिर कुछ एक्स्ट्रा इनपुट मिलता है ना वो अपन जोड़ सकते हैं अपना। ये वो मेरी क्रिएटिविटी थी, आपकी क्रिएटिविटी जो भी मुझसे ज़्यादा अच्छी हो सकती है, तो आप उसमें कुछ और भी ऐड कर सकते हो अपना, ये है ना, वही अपन के बायोटेक में करेंगे सेम, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन बन सकते हैं ना करंट अफेयर को लेकर भी और उसको भी लेकर भी, है ना, वो सब मैं आपको यहाँ पे एक फाइल बना के दे दूंगा अलग से कुछ दिनों के भीतर, आपके ग्रुप पे डाल दूंगा सीधे सीधे बनाकर, ठीक है ना, तो आप वहां से उसको रीड आउट कर लेना। चलो तो पहला क्वेश्चन क्या है, पुनर्संयुक्त डीएनए। तो तीन पॉइंट्स दिए हमने, क्या है इस तकनीक का, ये विज्ञान नहीं है ये विकास है। देखिए मैंने आपसे क्या बोला, बहुत जल्दी जल्दी यहाँ पे करवाया गया काम, इसलिए थोड़ी सी मिस्टेक्स निकलेंगी। इस तकनीक का विकास 1972 ईस्वी में हुआ था, किसका, पुनर्संयुक्त डीएनए बनाने का। डीएनए अनुक्रम को वांछित स्थान से काटकर दूसरे अनुक्रम का समावेश, है ना। मेनली किस चीज के लिए किया जाता है ये जो डीएनए बनाया जा रहा है, कौन सा रिकॉम्बिनेंट, किसी भी बीमारी को दूर करने के लिए, क्योंकि मान लो व्यक्ति में कोई बीमारी है, है ना, तो सीधी बात को जो डीएनए वो क्या है, डिफेक्टिव है, उस डिफेक्टिव डीएनए को रिमूव किया जाएगा कैसे, वांछित स्थान से काटकर उस जगह एक अच्छा डीएनए डालकर, जिसके लिए हम दो प्रकार के एंजाइम का यूज करते हैं। पहला कौन सा है, रिस्ट्रिक्शन एंजाइम, और दूसरा लाइगेज। जो रिस्ट्रिक्शन एंजाइम होता है ना, इसको अपन रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस एंजाइम भी कहते हैं, है ना। ये क्या काटने का काम करेगा, आड़ में कैंची से कहते हैं अपन, है ना, बिल्कुल, क्योंकि ये अकेले अपने में तीन नंबर में आता है रिस्ट्रिक्शन एंजाइम, है ना। और दूसरा कौन, लाइगेज। लाइगेज क्या, जोड़ने का काम करता है ये, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट क्या है, जीन चिकित्सा। तो जीन चिकित्सा में दो पॉइंट दिए गए हैं क्योंकि आपसे केवल केवल सीधी डेफिनेशन पूछी गई है, तो ये डेफिनेशन अपन ने यहाँ पर बता दी है। देखो बहुत से क्वेश्चन ऐसे होते हैं, ध्यान रखना, आप जब थ्री मार्कर लिख रहे होते हो ना तो ये जरूरी नहीं कि हर बार तीन फैक्ट देने ही देने। जैसे पवन इस बार मैं आपकी कॉपी चेक कर रहा था तो मैंने ये पाया कि आपने हर जगह तीन फैक्ट्स दे दिए, उसमें आपका टाइम बहुत ज़ाया होगा। फिर मैंने ये देखा कि आगे क्वेश्चन आपके पूरे, मतलब पूरे नहीं, जो इलेवन मार्कर था एक हाथ दो थोड़े आपने मतलब छूट गए थे वो, है ना, ये चीज़। तो हर जगह ये नहीं करना है, मतलब आपसे देखो ना जीन चिकित्सा केवल एक डेफिनेशन पूछी गई है तो डेफिनेशन बता दी क्या है। इससे तात्पर्य किसी आनुवांशिक रोग से संबंधित जीव की चिकित्सा करने से, खत्म। बाकी अगर आपको लग रहा है तो इसके तहत जीन प्रतिस्थापना, जीन सुधार और जीन ऑगमेंटेशन, ये आप लिख सकते हो चाहो तो, है ना। प्रतिस्थापना मतलब क्या था, काट कर डिफेक्टिव को निकालना, सुधार दूसरे को डालना, अच्छे वाले को डालना, और उसका क्या करना, ग्रोथ करना, ऑगमेंटेशन, तो बीमारी क्या हो जाएगी, दूर हो जाएगी, ऐसा। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या है, मानव जीनोम परियोजना। ठीक है, तो चूंकि ये परियोजना तो यहां पर हमें क्या पॉइंट्स बताने पड़ेंगे। तो पहला पॉइंट क्या है, इससे संबंधित संस्थाएं कौन सी हैं। चूंकि मानव जीनोम परियोजना हम देख रहे हैं तो हम देख रहे हैं कहीं ना कहीं अमेरिका का रोल होगा, तो संस्थाएं कौन सी हैं, अमेरिका का ऊर्जा विभाग और नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ हेल्थ, ये इसके अंतर्गत कौन है, कौन है, संस्थाएं। फिर ये परियोजना कब से लेकर कब तक चली थी, उन्नीस सौ नब्बे से लेकर दो हज़ार तीन तक। मानव जीनोम, ये म है, मानव जीनोम के लगभग बीस हजार से पच्चीस हजार जीनों की पहचान की गई। बाकी आप चाहो तो तीसरे पॉइंट में लिख देना, इन जीनों का प्रतिचित्रण किया गया, यानी एक मैप बनाया गया। जैसे ऊपर सैटेलाइट लगे रहते हैं ना, वो धरती की मैपिंग करते हैं। अगर पानी तो पानी नीले रंग का दिखेगा, लैंड पार्ट है तो वो लाल रंग का दिखेगा, है ना, कहीं जो ना फॉरेस्ट कवर तो वो हरा हरा दिखेगा, उसी टाइप से। तो ये प्रतिचित्रण, या आप चाहो तो तीसरे पॉइंट में दे सकते हो कि इन जीनोम का क्या किया गया, प्रतिचित्रण किया गया, किस परियोजना के तहत, मानव जीनोम परियोजना के तहत। <coughs> चलिए नेक्स्ट है क्रिस्पर तकनीक। ये तो पता होगा आप लोगों को, क्रिस्पर, ये करंट अफेयर का चल रहा है क्रिस्पर, है ना। चाइना का एक डॉक्टर है ना, नाम थोड़ा अजीब गरीब सा, ध्यान नहीं आ रहा क्या है, जो भी ड्यूगी कुछ ऐसा करके है, है ना। उसने क्या किया था, दो शिशु बनाए थे कि नहीं बनाए थे जिनको एच आई वी एड्स नहीं हो सकता, है ना, ये वो ये क्रिस्पर तकनीक, चूंकि करंट अफेयर वाले से अपन इसको यहाँ पे ले लिया। देखो इसमें क्या है, इसकी खोज दो हज़ार बारह में हुई, जो तकनीक प्रतिरक्षा प्रणाली का महत्वपूर्ण भाग है। बोले प्रतिरक्षा, एड्स जब हो जाता है किसी व्यक्ति को, एच आई वी हो जाता है, तो उसकी प्रतिरक्षा प्रणाली तो खत्म हो जाती है ना, उसी को लेके इसके माध्यम से संपूर्ण आनुवंशिक कोड में लक्षित स्थानों पर एडिटिंग की जा सकती है। और क्या है, एचआईवी, कैंसर और सिकल सेल रोग के निदान हेतु इस तकनीक का प्रयोग किया जाता है, ठीक है ना। ये हालांकि इसके क्या है रिपरकशन भी कैसे हैं कि लोग इसका क्या निगेटिव इस्तेमाल भी कर सकते हैं। <coughs> अगर मान लो आपसे ये पूछ लिया जाएगा क्रिस्पर तकनीक के क्या नुकसान क्या है, तो नुकसान में क्या हो सकता है, कोई सुपर ह्यूमन बना दिया जाए, या फिर क्या ह्यूमन के बीच में आपस में जो है एक डिवाइडेशन हो जाए कि एक क्या हो रहा है सुपीरियर है और दूसरा इन्फीरियर होता है कि नहीं? जैसे अपने समाज में पर लोग देखते कि नहीं देखते, एक छह फीट ऊंचा है वो खुद को क्या समझता है, दादा। एक कमजोर सा बेचारा खुद को दबा दबा समझता है, उसी टाइप से। तो ये चीज क्या पता इस तकनीक के अनुसार और बढ़ जाए, क्योंकि देखो क्या होगा, जो पैसे वाला व्यक्ति होगा वो तो ये तकनीक अपना लेगा ना, और जो गरीब है वो नहीं। जैसे आने वाले टाइम में आप देखना जो आईसीटी है ना अपनी, जो चिप होगी चिप, वो दिमाग में फिट कर दी जाएगी, है ना। और आपसे बोला जाएगा कि आपकी ये ये फीस है, आपको इंजीनियर बनना है ना, तो आपकी चिप में जो पूरा पूरा मॉड्यूल है इंजीनियरिंग का ट्रांसफर कर दिया जाएगा विद इन सेकंड या मिनट्स, और आप इंजीनियर बन जाओगे, क्योंकि आपका जो पूरा पूरा दिमाग उस चिप से दौड़ रहा होगा उस टाइम पे ये, है ना। आपने एक, एक मूवी देखना, शायद आप लोगों ने देखी है, देखी वाली मूवी मायावान, मायावान देखना, ये टॉलीवुड की है, साउथ की मूवी है, जैकी श्रॉफ है इसके भीतर इस मूवी में, है ना।
हॉलीवुड की।
तो मायावान देखना, मायावान में जो ना इस चीज़ के बारे में बताया गया है ना, मतलब कहीं ना कहीं जो ये मूवीज होती है ना, ये बताती है कि अपनी जो टेक्निक कितनी आगे निकल गई है। इस मूवी में एंड में ये बताया गया है कि अमेरिका के जितने बड़े बड़े दिग्गज है ना, कौन, बिल गेट्स है ना, मार्क जुकरबर्ग है ना, वारन बफे, वो सभी लोग इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं उस चीज़ के लिए कि अमर कैसे रहा जाए, अमर कैसे बनना है। ये एंड में जो ना बताया गया पिक्चर के मैसेज में, जब पिक्चर खत्म होती है तब, और बाकी पिक्चर आप पूरी देखोगे तो आपको समझ में आएगा कि हाँ चल क्या रहा है। तो आने वाला भविष्य जो ना वही होने वाला है जो इसमें दिखाया गया है। खैर बाकी देखते हैं मानव कहाँ तक आगे जाता है। चलिए नेक्स्ट क्या है, सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया। तो ये तो शायद आप सबको पता होगा, है ना। <coughs> स्थापना कब हुई, 1966 को पुणे में।
सर डेट भूल जाते हैं, जैसे मैंने अभी इसके बारे में लिखा डेट नहीं।
नहीं तो क्या है देखो, स्टार्टिंग वाली बात है ना, आपके जब वो उसमें आ जाएगा ना याद करने में और लिखने में, डेट लिखते लिखते याद होगी, पहली बात तो ये है। और बताऊं डेट, बताऊं खासियत क्या है डेट, अगर मान लो आप कहीं पे ईयर मेंशन कर देते हो ना, तो वो जो फैक्ट था वो सॉलिड बन जाता है, टोटल सॉलिड फैक्ट हो जाता है, यानी कि वो आपने उनको सॉलिड फैक्ट दे दी कि हाँ ये डेट पर ये चीज़ निकल कर आई है, है ना, तो वो एक नंबर पक्का कर देती है, और कोई बात नहीं है, है ना। अगर मान लो बाकी के जो पॉइंट्स होंगे ना वो वेग दोगे तो फिर क्या नंबर तीन नहीं मिलेंगे, वो ढाई नंबर देगा या दो नंबर देगा, इस टाइप से रहता है, ठीक है। इसलिए अपन बोलते हैं कि एक पॉइंट तो डेट वाला हो, ताकि वो हमारा एक नंबर तो पक्का कर ही कर दे, बाकी उसकी इच्छा है देने वाले की कि तीन पूरे कर दे अपने। सेकंड पॉइंट क्या है, टीकों व प्रतिरक्षात्मक दवाओं का प्रमुख निर्माता कौन, सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया। और सार्स सीओवी, सीओवी टू से लड़ने हेतु इसने कैसे कोविशील्ड का निर्माण किया, ये अपन ने क्या इसमें करंट वाला एग्जांपल डाल के दे दिया। तो देखो अपना ये एक सॉलिड फैक्ट निकल कर आ गया और एक ये निकल कर आ गया, बाकी एक अपन ने पॉइंट दे दिया प्रतिरक्षा, प्रतिरक्षात्मक दवाओं वाला, ठीक है ना, ये चीज। चलिए नेक्स्ट, अब अपन आए थे फाइव मार्कर पर अपने। अब देखो फाइव मार्कर में यदि मान लो आपको ऐसा क्वेश्चन मिले कि कृत्रिम डीएनए क्या है, मतलब आपको कोई क्वेश्चन ऐसा मिले जिसमें क्या है पर्टिकुलर चीज की डेफिनेशन पूछी गई है और उसके लाभ और हानि पूछे गए। अब देखो क्वेश्चन देखने में कितना बड़ा लग रहा है, लेकिन साइंस टेक में क्वेश्चन ऐसा पूछा जाएगा फाइव मार्कर में, ठीक है ना। <coughs> पहला तो ये और दूसरे के लाभ और हानि है, तो वो क्वेश्चन हमको नौ लाइन में लिखना कैसे, ऐसे लिखना है नौ लाइन में हमको। हम पहले क्या बोलेंगे, कृत्रिम डीएनए की डेफिनेशन बता देंगे, एक या डेढ़ लाइन की। हालांकि एक लाइन में तो नहीं आ पाएगी, हमको डेढ़ लाइन में बताना पड़ेगा, उन्होंने पर्टिकुलर पूछ लिया ना इसीलिए। तो यह, यह मानव द्वारा निर्मित डीएनए की एक लंबी श्रृंखला है जिसमें हजारों क्षार युग्म होते हैं। क्षार जानते हो ना आप लोग, बेस है ना, क्षार युग्म होते हैं, बेस वही प्यूरिन और पिरिमिडिन, वो सब आगे पढ़ो। अगर आपने पढ़ेंगे नहीं पढ़े मतलब, क्योंकि वो पूछे जाते हैं प्यूरिन पिरिमिडिन भी अलग से तीन तीन नंबर के, है ना। मैंने आपसे क्या बोला, मैं आपको कुछ ना बना कर दे दूंगा पूरा पूरा वो, बिल्कुल मैं आपको मतलब जो थ्री मार्कर होते हैं ना इसके, वो कंप्लीट बना कर दे दूंगा, जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं मैक्सिमम पॉसिबल, है ना। तो उनको आप एक बार रीड आउट कर लेना ये। चलिए, और अब हमसे क्या पूछा गया, इसके लाभ और हानियां पूछे गए, तो एक साइड लाभ बता दो और एक साइड हानियां बता दो, ठीक है ना। पांच छह पॉइंट कवर हो जाए बस ये है। तो देखो पहला पॉइंट <coughs> लाभ देख लेते अपन, नंबर वन। तो लाभ में क्या है, इसका प्रयोग डिजाइनर बग को, बग की श्रृंखला का निर्माण करने हेतु किया जाता है। किसका, कृत्रिम डीएनए का। डिजाइनर बग होते हैं ना जो, डिजाइनर बग जानते हो कि नहीं जानते हो क्या होता है? अरे डिजाइनर बग, इनका जो इस्तेमाल होता है मेनली किसमें, एग्रीकल्चर फील्ड में किया जाता है। किनको मारने के लिए, जो हानिकारक कीट होते हैं ना उनको मारने के लिए, क्योंकि वो क्या डिजाइनर बग की ओर आकर्षित होंगे उसको देखकर कि यार ये कोई नई चीज दिख रही है, कोई नया प्राणी दिख रहा है, जिसके पास जाएंगे फचक काम तमाम। फिर क्या है, मानवीय आंत पर प्रभाव डालकर विटामिन सी का उत्पादन करवाना, ये इसका लाभ है। दूसरा है कैंसर ट्यूमर ऊतकों को नष्ट करने में सहायक, ठीक है। ये हमने इसके क्या बता दिए तीन लाभ, दो हम इसके क्या बता देते हानि है, तो पांच पॉइंट कवर हो जाएंगे। माइक्रोब मास्टर रेस का जन्म हो सकता है, अपन बोल रहे हैं तो माइक्रोब मास्टर रेस का जन्म हो सकता है जो मानव व जंतु हेतु खतरा हो। मान लो कोई ऐसा जीवाणु बन जाए जो क्या किसी भी दवा से किसी भी खत्म ही ना हो कुल मिला के, तो वो क्या करेगा, जो इंसान मौजूद है कहां पर, इस पृथ्वी पर, उनको निपटा देगा। क्योंकि इंसान, आप देखो ना, आज अपन सभी लोग जो यहाँ बैठे हुए हैं, है ना, अपन को मान लो बीमारी हो जाए, जुकाम हो जाए या बुखार हो जाए, तो अपन क्या करते हैं, जैसे मान लो बुखार हो गया तो पैरासीटामोल ले लेते कि नहीं लेते, और अपन सही हो जाते हैं। बैक्टीरिया को वो क्या किल कर देता है अंदर जाके, टेम्परेचर क्या <coughs> रिड्यूस करके, है ना, ये चीज। अगर मान लो कोई ऐसा माइक्रोब बन गया जिस पर क्या दवाओं का असर ही नहीं होगा, तो वो माइक्रोब क्या करेगा, इंसान की जाति को खत्म ही करता चला जाएगा, ये चीज। तो यहाँ पर क्या माइक्रोब मास्टर रेस भी कह सकते हैं अपन, और विषाणु की मास्टर रेस भी कह सकते हैं। दूसरा क्या है, पर्यावरण पर, ओ, सॉरी, पर्यावरण पर प्रतिकूल प्रभाव डाल सकता है। कौन, कृत्रिम डीएनए, ये चीज, क्योंकि पर्यावरण वाली बात भी आई जाएगी यहाँ पर। अगर मान लो ये ज्यादा बन गए तो हो सकता हो कि ये कोई ऐसा एलिमेंट बनाए, कोई ऐसा सब्सटेंस बनाए जिससे पर्यावरण पर क्या वाले विपरीत प्रभाव पड़े, ये चीज। और फिर एक लाइन अपनी क्या बोल दी अपन ने कंक्लूजन वाली, इस प्रकार ये अपनी प्रभाव की प्रतिक्रिया प्रक्रियाशीलता को दर्शाता है, है ना। मैंने क्या इसका जो कंक्लूजन है वो स्टेप से बना के दे दिया सिंपल तरीके से, ठीक।
देखो एग्जाम में जब क्वेश्चन अपने फाइव मार्कर आएंगे ना, मैं आपसे एक बात बोलूं, आपको कोशिश तो ये करना है कि आप वन लाइन इंट्रोडक्शन और वन लाइन कंक्लूजन तो दे ही दें, अगर अपन कर पा रहे हैं तो कोशिश करें। क्योंकि बताऊं, अगर मान लो आप ये कोशिश नहीं कर पा रहे हो और ये मान लो कोशिश किसी और ने कर दी, वहां पे एग्जाम में जो लिखने के लिए आया क्वेश्चन पेपर कोई दूसरे शहर के बच्चे ने कर दिया, तो वो नंबर ज़्यादा ले जाएगा और अपने नंबर कट जाएंगे, ठीक है। अगर अपनी प्रैक्टिस अच्छी हो रही है, सुधार आ रहा है, तो कोशिश क्या करना है कि एक लाइन इंट्रोडक्शन और एक लाइन कंक्लूजन तो दे ही दे, मतलब वो अपने हैबिट में आ जाए, है ना। और बाकी सात लाइनें जो बचती है ना उसमें अपना कंटेंट फिट हो जाए जो क्वेश्चन में पूछा गया है वो, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, पराजीवी, पराजीनी है एक्चुअली। पराजीनी फसलों के सकारात्मक व नकारात्मक पक्ष बताएं। कौन से? सकारात्मक और नकारात्मक। तो देखो पहली बात तो पराजीनी फसलें होती क्या हैं, तो ऐसी फसलें जिनके जीन में जैव तकनीकी के माध्यम से परिवर्तन किया जाता है, क्या कहलाती हैं? पराजीनी फसलें कहलाती हैं, ठीक है। और इसके सकारात्मक पक्ष देख लेते हैं और नकारात्मक। तो पहला सकारात्मक क्या है? अधिक गुणवत्ता व उत्पादक युक्त उदाहरण गोल्डन राइस। गोल्डन राइस में क्या है, कौन सा विटामिन है?
विटामिन ए।
विटामिन है, ठीक है ना। <coughs> और भारत सरकार क्या इसका फोर्टिफाइड वर्जन बना रही है ताकि कुपोषण से लड़ाई की जा सके। आपने वो देखा है पहले पुराने समय में, मतलब कुछ सालों पहले एक व्हाट्सएप फॉरवर्ड चलता था कि चाइना में जो ना नकली चावल बनाया जा रहा है। हम्म?
नकली अंडे, नकली चावल, नकली अंडे चावल।
वो नकली, वो प्लास्टिक का नकली चावल नहीं होता। चावल जो होता है ना, चावल मतलब हर जगह से चावल लाकर उस चावल को इकट्ठा करके उसका क्या माड़ बनाया गया, ठीक है ना। फिर उसमें क्या विभिन्न प्रकार के <coughs> जो न्यूट्रिशन होते हैं ना, विटामिन मिनरल जो भी हो, वो क्या एडअप किए गए हैं, और फिर उसकी क्या पतली सी फिल्म बनाई गई है, चादर बनाई गई है, फिर उस चादर को तोड़ तोड़ के उससे क्या चावल बनाया जा रहा है, ठीक है ना। तभी कहते हैं कि जो खबर व्हाट्सएप पर आ रही है ना, व्हाट्सएप विश्वविद्यालय में जो भी खबरें आ रही हैं, उनको पहले क्या क्रॉस चेक करो अपन कि सही है कि गलत है ये, क्योंकि हर चीज नकली नहीं होती। देखने में लग रहा था कि नकली होती वो, है ना, लेकिन वो वो चीज नहीं थी, वो फोर्टिफाइड राइस था जो बनाया जा रहा था ऐसे करके, ठीक है ना। चलो सेकंड क्या है, <coughs> इसके चलने में दिक्कत हो रही बड़ी। कीट प्रतिरोधी व खाद्य प्रसंस्करण में सहायक। और तीसरा क्या है, खाद्य सुरक्षा का सुनिश्चितीकरण, क्योंकि आप क्या करोगे, पराजीनी फसलों से ऐसे बीज बना लोगे जो क्या करेंगे, ज्यादा ज्यादा उत्पादन करेंगे। अब आप उसका नकारात्मक पक्ष देख लेते हैं। पहली बात क्या है, उत्पादन लागत ज्यादा आएगी, क्योंकि सीधी बात है इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, रिसर्च और डेवलपमेंट करना पड़ेगा ना, शोध और अनुसंधान, इसीलिए। दूसरा क्या है, मानव स्वास्थ्य के लिए हानिकारक। अब ये हानिकारक कैसे, यहाँ पे मैंने एग्जांपल लिया था, मध्य प्रदेश में किसानों की त्वचा पर एलर्जी हो गई थी, है ना। वहां पर जो कौन सी पराजीनी फसलें लगाई गई थी मध्य प्रदेश खंडवा जिले में, वहां पर क्या किसानों को जो त्वचा थी उसमें क्या लाल दाग पड़ गए थे, तो कहीं ना कहीं इसका जो है स्वास्थ्य पर नकारात्मक प्रभाव भी निकल कर आया। थर्ड पॉइंट क्या है, यदि कीट इसके प्रति प्रतिरोधी हो गए तो खरपतवार अनियंत्रित हो जाएगी, है ना। कीट अगर मान लो प्रतिरोधी हो गए किसके लिए, पराजीनी फसलों के प्रति, तो फिर क्या होगा, खरपतवार दनादन उगती चली जाएगी, ये चीज।
और फिर एक पॉइंट और रहेगा था अपना सकारात्मक में, कम पानी का प्रयोग करने वाली फसलों को उगाया जा सकता है ना। तो अपन देखो चार पांच छह सात, सात पॉइंट बता दिए यहाँ पर अपन ने टोटल, ठीक है। तीन ये था ना, एक दो तीन और चार, वो सात पॉइंट बता दी और एक अपन ने डेफिनेशन बोल दी, खत्म काम। चलो थर्ड क्वेश्चन अपना क्या है, जैव उर्वरक क्या है, इसके रूप में उपयोगी कुछ सूक्ष्म जीवों के नाम आपको बताने हैं। इसमें लिखे थे आपने कोई सूक्ष्म जीवों के नाम के नहीं लिखे थे, कौन कौन से?
राइजोबियम और ये एल्गी थे।
और नीला हरित शैवाल थे ना, ब्लू ग्रीन एल्गी, एजोला, एजोटोबैक्टर, ये सब होते हैं, है ना। तो देखो <coughs> पहली बात तो ये कि जैव उर्वरक क्या है, तो ऐसे सूक्ष्म जीव जिनका उपयोग कर पौधों को पोषक तत्वों की प्राप्ति करवाई जाती है, जैव उर्वरक कहलाते हैं, ठीक है। तो ये हमने पहली बात बोल दी। फिर हम क्या बोल रहे हैं, इसके रूप में उपयोगी कुछ सूक्ष्म जीवों के नाम बताइए। तो वो फॉर्मेट मैंने ऐसे निकाला कि ऐसे फॉर्मेट आप बना के दिखा दो। तो पहला कौन है, राइजोबियम। इसकी खोज कब हुई 1979 में, और इसका यूज क्या रहता है मेनली, नाइट्रोजन का स्थिरीकरण। फिर है माइकोराइजा, ये कौन होता है, एक कवक होता है और ये क्या भूमि से फास्फोरस का अवशोषण करता है, ठीक है। तीसरा कौन है, नील हरित शैवाल यानी ब्लू ग्रीन एल्गी, ये क्या कार्बन व नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करते हैं। उनका मेन यूज कहां पर होता है, धान के खेतों में, है ना। वही सेम किसका काम है, एजोला का, सेम काम इसी का एजोला का, कार्बन व नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करना, और ये भी कहां पे, खेतों में ही, धान के खेतों में इसका प्रयोग किया जाता है। हालांकि जो ये फॉर्मेट बनाया है ना, ये फॉर्मेट ऐसा नहीं था, ये फॉर्मेट जो है ऐसे बनाया था, क्योंकि यहाँ पे ऐसे लाइन पूरी गिर जाएंगी, ये ऐसे बनाया गया था ये वाला फॉर्मेट, एक दो तीन चार करके, क्योंकि देखो आप ये राइजोबियम जैसे यहाँ पर लिखोगे ना, ठीक है ना, फिर ये दो पॉइंट यहाँ पे नीचे ऐसे करके दोगे, ये ऐसे बनना था फॉर्मेट एक्चुअली। वो क्या मैंने बोला कि जल्दी जल्दी टाइपिंग करवाएगा, इसलिए फॉर्मेट क्या ऐसे बना के दे दिया गया, ठीक है। खैर ये स्लाइड आपको शेयर कर दी जाएगी, है ना, तो वहां से आप देख लीजिएगा। और इस प्रकार इससे सतत कृषि को क्या बढ़ावा मिलता है, ये हमने कंक्लूजन बोल दिया। ये सतत कृषि वाली बात आ गई ना, यहाँ पर अपन जैव उर्वरक का इस्तेमाल कर रहे हैं ना, इसीलिए तो सतत कृषि वाला पॉइंट ऑटोमेटिक आके कंक्लूजन में जोड़ दिया अपन ने, ठीक। चलिए अब अपन आते हैं इलेवन मार्कर पर। इलेवन मार्कर तो बना होगा सभी लोगों से, क्योंकि देखो ये तो डायरेक्ट अपने उसमें दिया सिलेबस में डायरेक्ट कि उद्योग क्षेत्र में इनका अनुप्रयोग क्या है, ठीक है ना, चिकित्सा के क्षेत्र में अनुप्रयोग क्या है, ठीक है, पर्यावरण के क्षेत्र में अनुप्रयोग क्या है, डायरेक्ट पूछा गया है। तो देखो पहला क्वेश्चन क्या है, जैव प्रौद्योगिकी क्या है, ठीक है, और स्वास्थ्य के क्षेत्र में इसके अनुप्रयोग बताने, एप्लीकेशन बतानी है in the field of health. तो देखो जैव प्रौद्योगिकी क्या है, तो यहां पर क्या है, किसी विशेष उत्पादों या पदार्थों को विकसित करने हेतु जीवित प्रणालियों और जीवों को उपयोगी क्या कहलाता है, जैव प्रौद्योगिकी कहलाता है। आप चाहो तो और भी अच्छी डेफिनेशन दे सकते हो, ये बहुत जल्दी जल्दी बनाई गई डेफिनेशन है। इसके अलावा यहाँ पर दो पॉइंट और मेंशन कर दिया क्या है, लुइस पास्चर को इसका जनक कहा जाता है और भारत में इसका जनक डॉक्टर पुष्प भार्गव है। तो अपन ने भारत वाले व्यक्ति का नाम भी यहाँ पे बता दिया। अब ये हो गया हमारा इंट्रोडक्शन। इंट्रोडक्शन के बाद हमें क्या करना है इलेवन मार्कर में, चित्र, डायग्राम बनाना है, तो डायग्राम तो बनाना पड़ेगा भाई, दिखाना पड़ेगा। तो डायग्राम क्या बना है? <coughs> तो एक काम करो ना, इसके प्रकार बता देते हैं। लाल जैव प्रौद्योगिकी, नीली, ये हरित है, हरित, ठीक है ना, श्वेत, पीली और सुनहरी जैव प्रौद्योगिकी, हमने प्रकार बता दिए एक डायग्राम में, खत्म। चलो अब आप मेन आया अनुप्रयोग। स्वास्थ्य के क्षेत्र में अनुप्रयोग पूछना अपन से, यानी कि एप्लीकेशन क्या है, क्योंकि स्वास्थ्य में इस्तेमाल कैसे हो रहा है, तो फॉर्मेट हम ऐसे लेकर आए थे अपना। पहला क्या है, इंटरफेरॉन। इंटरफेरॉन जो ना वो सबसे होते हैं जो वायरस जब अटैक करता है ना उसके रिस्पॉन्स में बनते हैं, वो होते हैं इंटरफेरॉन। तो देखो यहाँ पे लिखा है ना, वायरस संक्रमित कोशिकाओं द्वारा उत्पादित प्रोटीन, ये पहला पॉइंट है। स्वस्थ कोशिकाओं को विषाणुओं से सुरक्षा प्रदान करता है, सेकंड पॉइंट। इसकी खोज किसने करी? इसहाक और लिंडमैन द्वारा 1957। एक ये फैक्ट निकल कर आ गया अपना, जिसमें क्या है, डेट आ गई। और इसका प्रकार क्या है, अल्फा, बीटा और गामा, ये चीज। सेकंड है हमारा का इंसुलिन। तो इंसुलिन क्या है, यह एक पॉलीपेप्टाइड हार्मोन है, ठीक है, ये तो हमें पढ़ने पड़ेंगे, याद करने पड़ेंगे। दूसरा क्या है, रक्त में शर्करा की मात्रा का नियंत्रण करता है, ये तो हम जानते हैं, तो हमने इसका एक फंक्शन लिख दिया यहां पर। फिर क्या है, जैव प्रौद्योगिकी से निर्मित इंसुलिन का प्रयोग मधुमेह के रोगियों हेतु किया जाता है, ठीक है, ये चीज। <coughs> फिर आ जाता है अपन सोमेटोस्टेटिन। सोमेटोस्टेटिन जानते हो क्या होता है? ये भी हार्मोन होता है जो क्या है, मनुष्य की वृद्धि के लिए कहां से निकलता है, पीनियल ग्लैंड से निकलता है। यहाँ पर pituitary gland, sorry pineal pituitary gland से, है ना, पीयूष ग्रंथि से। सोमेटोस्टेटिन, तो देखो यहाँ पे क्या लिखा है, मस्तिष्क की कोशिकाओं व अग्नाशय से स्रावित, है ना, और इसका निर्माण क्या है, जीन क्लोनिंग विधि द्वारा किया जाता है, ठीक है। छोटे छोटे पॉइंट फटाफट बता दिए और कुछ नहीं है। अमीनो अम्ल यानी कि अमीनो एसिड, क्योंकि आप इन सबको किससे बना रहे हो, जैव प्रौद्योगिकी से बना रहे हो ना, इसलिए हम यहाँ पे दिखा रहे हैं। जैव प्रौद्योगिकी से एल के रूप में इसकी प्राप्ति की जाती है, किसकी, अमीनो एसिड की, ठीक। एल ये रहते हैं कुछ एल एस ऐसे करके, है ना, लेकिन वो अपने टेक्निकल में चले जाते हैं, पूरे साइंस में तो अपने काम का नहीं, केवल अपन को ये याद रहा एल के रूप में, ठीक। ऊतक संवर्धन यानी कि टिश्यू का कल्चर, तो इसके तहत निकोटिन अथवा डायोसजेनिन का उत्पादन संभव होता है, ठीक है। फिर जीन थेरेपी, खराब हो चुके डीएनए को सही डीएनए से प्रतिस्थापित किया जा सकता है। आप चाहो तो यहां पर उनका भी नाम बता सकते हो, एंजाइम कौन कौन से एंजाइम थे दो, तोड़ने वाला कौन था, रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस एंजाइम था, और जोड़ने वाला कौन था, लाइगेज, ठीक है ना, उनके नाम आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हो ये चीज। और फिर क्या है, ये लिखा है इसे तो, हाँ ये तो यहाँ पे लिख भी दिया, डीएनए पॉलीमरेज न्यूक्लियस का यूज किया जाता है ये चीज। और फिर हम अपना क्या कंक्लूजन दे देंगे यहाँ पर, इस प्रकार एक स्वस्थ जीवन की कामना करते हुए मनुष्य ने इस क्षेत्र में अभिनव प्रयोग करते हुए एक नवीन दुनिया का सूत्रपात किया है, जिसने प्रकृति के समक्ष एक सकारात्मक विकल्प प्रस्तुत किया है। क्योंकि मनुष्य ने यह बता दिया है कि कोई व्यक्ति क्या बीमार नहीं रह सकता, अगर साइंस तरक्की कर जाए तो हम उस बीमारी को दूर कर सकते हैं विज्ञान का प्रयोग कर कर। तो हमने क्या वो एक पॉजिटिव कंक्लूजन ले लिया एंड करने के लिए अपने आंसर को, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन क्या है, देखो वही रिपीट हुआ वापस से, जैव प्रौद्योगिकी क्या है, उद्योग क्षेत्र में इसके अनुप्रयोग बताइए। तो देखो सेम टू सेम वही वही है, है ना, अपना क्या इंट्रोडक्शन और डायग्राम सेम टू सेम वही है, बस केवल क्या उद्योग क्षेत्र में पूछ लिया गया उसके क्या अनुप्रयोग। तो उद्योग क्षेत्र में देख लें हम लोग, यहाँ पर क्या फॉर्मेट नहीं बना पाए थे क्योंकि जल्दी लिए लाए हैं निकाल कर इसीलिए, ठीक है ना। लेकिन ये आपको किसमें बॉक्सेस में रखने भैया, ये आपको बॉक्सेस में ही रखने हैं। चलिए तो अपन क्या बोल रहे हैं, उद्योग क्षेत्र में इसके अनुप्रयोग। तो पहला क्या, खाद्य प्रसंस्करण यानी कि फूड प्रोसेसिंग। इसमें क्या है, खाद्यों में सूक्ष्म जीवों का विनाश कर खाद्य की सुरक्षा, ये विनाश नहीं एक्चुअली इस्तेमाल है, ये विकास, बिल्कुल सही है विकास। खाद्यों में सूक्ष्म जीवों का विकास कर खाद्य की सुरक्षा व गुणवत्ता में सुधार। दूसरा क्या, विभिन्न प्रकार के खाद्य पदार्थों को इसके माध्यम से क्या तैयार करना। तो हमें एग्जांपल दे देंगे, चूंकि सेकंड पॉइंट हमने यहाँ लिखा है ना, तो कैसे एग्जांपल का दे दिया, एसीटोबैक्टर मेलोरम बैक्टीरिया की सहायता से सिरका का निर्माण करना है ना, सिरका के किण्वन में, सिरका वही होता है जो चाउमीन में यूज किया जाता है। हम्म? फिर क्या, पेय पदार्थों में, तो औद्योगिक पैमाने पर विभिन्न खाद्य एवं पेय पदार्थों का उत्पादन। तो हम एग्जाम्पल दे देंगे क्या, लैक्टोबैसिलस से दही का निर्माण जो खाने में यूज किया जाता है, है ना। और एक असामाजिक एग्जाम्पल भी दे दें तो वो क्या है, सैकरोमाइसिस सेरेवेसिया से बियर, विस्की और ब्रांडी। हमने सामाजिक और असामाजिक दोनों एग्जाम्पल लेके बता दिया, ठीक है ना, क्योंकि सरकार की जो मेन कमाई है वो तो यहीं से हो रही ना अभी, इसीलिए। चलिए नेक्स्ट क्या है हमारा थर्ड पॉइंट, शून्य कैलोरी स्वीटनर, वही sugar free, Akshay Kumar advertisement करता है ना वही वाला। <coughs> तो मधुमेह से पीड़ित लोगों के रोग में प्रयोग हेतु। और फिर क्या है, स्टीविया, दो अपन इसका नाम भी बता दिए यहाँ पर, क्या स्टीविया ग्लाइकोसाइड का उत्पादन जो शून्य कैलोरी मिठास का विकल्प है, है ना। तो ये नाम आपको ध्यान रखना है, स्टीविया ग्लाइकोसाइड, ठीक है। ये नेक्स्ट क्या है, पॉलीफिनॉल। तो पॉलीफिनॉल क्या है, इसे चाय से प्राप्त किया जाता है जो जल में घुलनशील होता है। चाय की पत्ती, चाय की पत्तियां, उससे मिलता है कौन, पॉलीफिनॉल। ये क्या होता है, जल में घुलनशील। आपको वो चीज पता है, बाजार में क्या है, जैसे ये नहीं होते उल्लू बनाते हैं, ये अंडे वाले होते हैं ना, जो बोलते हैं कि हाँ, वो चाय की पत्ती में उसको क्या रंग चेंज करते हैं, बोलते हैं कि ये देसी अंडा है, है ना क्या। और जब वो पता पड़ता है अंदर से, जब वो फूटता तो पता पड़ता है वो है वो पीला ही, लेकिन क्या चूंकि क्या अपन लोग जानते नहीं है चीज को क्या, और अंदर से देखने में कैसा है, अपन केवल बाहर से देख लिया आवरण कि बाहर से अच्छा लग रहा है, मतलब ये वही होगा, देसी होगा। बिल्कुल बिल्कुल, है ना ये। हालांकि मैंने खाया नहीं है, लेकिन मैं बता रहा हूँ जो मैंने सुना है देखा है उसी हिसाब से। हम्म, अच्छा चलो चलो खैर, पॉलीफिनॉल तो इसमें क्या है, इसे चाय से प्राप्त किया जाता है जो जल में घुलनशील होता है, और उसका उपयोग किसमें करते हैं अपन, एंटीऑक्सीडेंट, खाद्य रंग, देखो लिखा है ना खाद्य रंग, और खाद्य संरक्षक के रूप में, ठीक है, पॉलीफिनॉल का। तो देखो उद्योग में आ गया कि नहीं आ गया ऑटोमेटिक ये। फिर हमारा क्या एच वाई बी बीज, ये कौन होते हैं, हाई यील्डिंग वैरायटी सीड्स, जो आए थे ना ग्रीन एवोल्यूशन यानी हरित क्रांति के दौरान, वो ही। तो क्या अधिक फसलोत्पादन हेतु उच्च गुणवत्ता वाले बीजों का उत्पादन, है ना। और आपने एग्जांपल किसका दे दिया यहां पर, ये एग्जांपल है अमेरिकी कंपनी कौन सी, मॉन्सेंटो, और भारतीय कंपनी माइको द्वारा इस प्रकार के बीजों का क्या किया जाता है, निर्माण किया जाता है, ठीक है ना। खासकर से आप देखना ये अमेरिकी कंपनी मॉन्सेंटो है ना, अगर मान लो इसके बारे में आपने थोड़ा पढ़ा हो तो ये क्या बहुत ही, ये मान लो फ्रॉड टाइप की कंपनी है, ये मान लो फ्रॉड इन द सेंस कैसे, मतलब इनको क्या है, किसानों के दुख दर्द से कोई लेना देना ही नहीं है, टोटल बिजनेस। आप जानते हो ये ऐसा एच वाई वी सीड्स बनाते हैं, ऐसा बीज बनाते हैं ये लोग एच वाई वी वाला, कि जो फसल का उत्पादन तो बहुत बेहतरीन करता है, लेकिन क्या है वो एक ही बार करेगा बस, दूसरी बार नहीं। बिल्कुल टर्मिनेटर जीन का इस्तेमाल करते हैं, एग्जैक्टली सही बोले आप ये चीज, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, जीवाणु उपयोग। तो जीवाणु उपयोग में क्या, नागपुर संस्था गैस युक्त ईंधनों, ईंधनों में एच, ये एच टू एस है, ये ईंधनों से हाइड्रोजन सल्फाइड को हटाने हेतु, क्योंकि देखो अगर ईंधन से अगर मान लो अपन ये हाइड्रोजन सल्फाइड हटा देना तो पर्यावरण में क्या है, जो प्रदूषण हो रहा है ना उसकी मात्रा थोड़ी कम हो जाएगी, है ना। और जीवाणु का उपयोग कर रहा है, अच्छा ये पूरा पूरा पॉइंट है, हेतु जीवाणु का उपयोग कर रहा है। हमने यहाँ पे एग्जाम्पल दे दी नागपुर संस्था वाला, ठीक है। फिर है थर्मोस्टेबल एंजाइम और अन्य। तो थर्मोस्टेबल एंजाइम, थर्मोस्टेबल जानते हो क्या होता है? थर्मो, थर्मो यानी कि टेम्परेचर, यानी टेम्परेचर पे स्टेबल रहने वाला वो चीज। तो थर्मोस्टेबल एंजाइम, तो देखो लिखा है बायोरिएक्टर में, बायोरिएक्टर जो होता है ना, बायोरिएक्टर जिसमें क्या अपन किसी ना किसी सूक्ष्म जीव या बैक्टीरिया का उपयोग कर रहे हैं, वही वाला बायोरिएक्टर। एक होता है न्यूक्लियर रिएक्टर, तो न्यूक्लियर रिएक्टर तो ये नहीं, ये क्या बायोरिएक्टर है। तो बायोरिएक्टर में माइक्रोबियल माध्यम से थर्मोस्टेबल एंजाइम का उत्पादन करना, ठीक है ना। इन ये जो एंजाइम बनते हैं ना, कौन से वाले थर्मोस्टेबल एंजाइम जो बनते हैं ना, विभिन्न प्रकार की जो जैविक क्रियाएं होती है ना उसमें इसका इस्तेमाल किया जाता है। खासकर से आप देखना जाओ जो करते हैं जीन थेरेपी, तो जीन थेरेपी में जब डीएनए की कटिंग की जाती है, है ना, उसको जो जोड़ा जाता है, रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस अपन जैसे कट करते हैं और लाइगेज से जोड़ते हैं, तो वहां पे एक पर्टिकुलर टेम्परेचर की आवश्यकता होती कि नहीं होती है? उस टेम्परेचर को मेंटेन करने के लिए क्या है, ये वाले एंजाइम का इस्तेमाल किया जाता है। ये चीज, ये वही एंजाइम्स है। मतलब आप ये मत बोलो कि पर्टिकुलर जीन थेरेपी में, लेकिन कोई भी कार्यक्रम जो क्या है जीन क्लोनिंग, जीन थेरेपी या जेनेटिक इंजीनियरिंग से क्या संबंधित है, वहां पर क्या थर्मोस्टेबल एंजाइम का उपयोग किया जाता है। तो ये वही है थर्मोस्टेबल एंजाइम। अन्य अनुप्रयोग बोल देंगे अपन, अन्य अनुप्रयोग क्या, दाग हटाने वाले डिटर्जेंट में, ठीक है ना, biotech polyester, stone wash jeans और प्रक्षालित। ये जानते हैं प्रक्षालित क्या होता है? ब्लीचिंग पेपर में उपयोग। अरे आपने देखा होगा वो व्हाट्सएप, व्हाट्सएप नहीं है मतलब ये चलता है यूट्यूब पे शॉर्ट वीडियो रहते हैं, वो चीनी लोगों ने बनाया एक पेपर, यहां पर लगा जैसी गाल पे और पेपर को हटाया तो पूरा पूरा गाल चिकन हो गया बढ़िया, और पूरी गाल की गंदगी उस पर आगे पेपर चिपक गई। हम्म, वही वाली चीज है ये ब्लीचिंग पेपर, अन्य उपयोग उसमें, ठीक है ना, ये चीज। और इसी के साथ फिर क्या अपन अपना क्या दे देंगे, कंक्लूजन। इस प्रकार जैव प्रौद्योगिकी ने औद्योगिक क्षेत्र को एक नई दिशा प्रदान की है, वह उसको उपयोग उद्योगों में व्यापक रूप से होने लगा है। ये चीज, ये आपका हो गया समाप्त, ठीक है। ये स्लाइड मैं शेयर कर दूंगा आपसे, है ना।
सर कल के टॉपिक।